दोस्तों, अगर आप भी परेशान हैं अपनी बंद नसों से, यानी कि नसों के ब्लॉकेज से, नसों के दर्द से, नसों में सूजन, ऐंठन, यहाँ तक कि आपका पेट अच्छे से साफ नहीं होता है, पेट साफ ना होने की वजह से यानी कब्ज की वजह से मोटापा बढ़ता चला जा रहा है, या फिर आपके घुटने कमर जोड़ों में दर्द रहता है, कि कोई भी समस्या हो आपकी जड़ से ख़त्म होगी। आजकल सबसे ज़्यादा लोगों का कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ रहता है, तो अगर आपको कोलेस्ट्रॉल की समस्या है या बीपी की समस्या है या आपको डायबिटीज़ की समस्या है, दोस्तों जड़ से ख़त्म होगी। आप इस नुस्खे का इस्तेमाल करिए। इस नुस्खे का अगर आपने इस्तेमाल कर लिया आपकी नसों में न तो ब्लॉकेज रहेगा, यानी कि आपकी बंद नसें भी खुल जाएंगी और आपके घुटने कमर जोड़ों का दर्द भी अच्छा होगा।
तो आप
दोस्तों जब हमारी नस नाड़ियाँ क्लीन रहेंगी तो हमारा पूरा शरीर स्वस्थ रहेगा। और ये मैंने उसका जो बता रही हूँ, ये भी देखिए, ये मैंने पाउडर बनाया है और ये पाउडर का अगर आपने सेवन कर लिया तो सिर से लेकर पैर तक आपका पूरा शरीर स्वस्थ रहेगा। मैं सच बता रही हूँ, एक भी दर्द को यानी कि आप भूल जाएंगे कि आपके शरीर में दर्द भी है या आलस है, कमजोरी, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगी और आप जीवन में बीमार नहीं पड़ेंगे। मैं ये बता रही हूँ, अगर आप इसको खाना स्टार्ट कर देंगे। चलिए, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले लेना है दो चम्मच अलसी, यानी कि अलसी के बीज, और दो चम्मच आपको लेना है ये मेथी दाना। अब अलसी के बीज के बारे में सभी लोग जानते हैं कि बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल कम करता है, नस नाड़ियों में अगर ब्लॉकेज होता है तो उनको ये सही करता है, यानी कि बंद नसों को खोल देता है। मेथी दाना भी आप सभी लोग जानते हैं कि शरीर में कहीं पर भी दर्द है, जकड़न है, ऐंठन है और या फिर बंद नस है, यानी नसों में ब्लॉकेज है, सारी चीज़ों को ख़त्म करता है। ठीक है, आपके पूरे शरीर में एनर्जी आएगी, सच बता रही हूँ भाई। जब नस नाड़ियाँ क्लीन रहेंगी तो ऑटोमेटिक शरीर अपना अच्छा चलता है। ठीक, चलिए, इसको लेडीज जेंट्स कोई भी खा सकता है, नो प्रॉब्लम। अगर आप इसको खाएंगे तो आपका जब पेट है ना, आपका जो पेट में कब्ज रहती है, आपका पेट भी अच्छे से साफ होगा। बस इसको कुछ नहीं करना है, इसको अच्छे से हमें भून लेना है। तो मैंने दो दो चम्मच बता दिया है, आप इसी तरीके से ज़्यादा सा पाउडर बना करके रख सकते हैं। तो मैंने इसको भून लिया है, इसको ठंडा कर लिया है। ठंडा करने के बाद में अब मैं आपको दिखा रही हूँ कितना अच्छा भुना हुआ है। आपको बहुत ज़्यादा काला होने तक या ब्राउन होने तक इसको नहीं भूनना है, हल्का सा भूनिएगा, ठीक, चाहे ताकि इसके पोषक तत्व ना जाए। अब इसको हम डालेंगे मिक्सी के जार में। डालने के बाद इसमें आधा चम्मच हम डाल देंगे हल्दी पाउडर। अब हल्दी पाउडर भी घुटने कमर जोड़ों के दर्द को ख़त्म करता है और हमारे पूरे शरीर के इन्फेक्शन को, यानी कि इन्फेक्शन से दूर रखता है हमारे शरीर को, और यहाँ तक कि दर्द को तो बिल्कुल खींच ही लेता है। एंटीबायोटिक की तरीके से काम करता है हमारे शरीर में। इसके बाद हम इसमें डालेंगे क्या, सौंफ। अब सौंफ के बारे में सभी लोग जानते हैं, इसे पेट भी साफ होता है। सौंफ की होती है तासीर ठंडी, इससे पेट भी साफ होगा, इससे आपका, आपको नींद भी अच्छी आएगी, इससे आपको टेंशन नहीं होगा और इससे आपको क्या होगा, आपका हार्ट, लीवर, किडनी, मेटाबॉलिज्म सब बेस्ट रहेगा। पूरे शरीर के लिए बता रही हूँ, एक अंग के लिए नहीं। अगर इनमें से कोई भी प्रॉब्लम है, नहीं भी है तब भी खाना स्टार्ट कर दीजिए इस चूरन को।
सच बता रही हूँ, कभी बीमार नहीं पड़ेंगे। जैसे कि लोगों को ब्लॉकेज हो जाता है, ठीक है, चालीस साल की उम्र हुई, ब्लॉकेज हो गया। भाई आजकल इतना बिजी लाइफ हो गया है ना, तो आप इसको खाना स्टार्ट कर दीजिए, मेरी मानिए इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो आप इस चूरन को खाइए, आप इस चूरन को बनाइए, बना करके आपको इसे एक एयर टाइट डिब्बी में भर करके रख लेना है, ठीक है। अब आप इसकी रोज़ एक चम्मच फंकी लगाइए, यानी कि एक चम्मच इस पाउडर का आप सेवन करिए तो आपका पूरा शरीर स्वस्थ रहेगा। आपकी डायबिटीज अगर है तो वो बढ़ेगी नहीं, आपका बीपी है तो बीपी आपका धीरे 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 कंट्रोल हो जाएगा। भाई ऐसा नहीं कि आपने एक चम्मच खाया और कंट्रोल हो गया, नहीं, धीरे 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 कंट्रोल हो जाएगा, ठीक है। अगर आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, आप इसको खा लीजिए, पंद्रह दिन बाद आप नपा लेना, आपका कोलेस्ट्रॉल डाउन हो जाएगा। लिपिड प्रोफाइल अगर आपकी बढ़ी रहती है, आप इसको खा लीजिए, पंद्रह दिन में आपकी लिपिड प्रोफाइल आप चेक करा लेना, ठीक, तो आपकी लिपिड प्रोफाइल बिल्कुल कंट्रोल मिलेगी आपको। ये बिल्कुल आजमाया हुआ है, मेरे घर पर तो बना हुआ रहता है हमेशा, मैं इसको हमेशा बना कर ही रखती हूँ, क्योंकि भाई आजकल सारी चीज़ें वैसी मिल रही खाने को, क्योंकि मार्केट में कोई शुद्ध चीज़ नहीं है, तो ये सारी चीज़ें हम लोगों को बचाए रहेंगी बीमारियों से, ठीक। अब आपको क्या करना है, इसका एक चम्मच नियमित रूप से आपको इसका इसका सेवन करना है। आप इसको सुबह खाली पेट एक चम्मच इस पाउडर को सुबह मॉर्निंग में खाली पेट खाइएगा। एक चम्मच पाउडर लीजिए और एक गिलास गुनगुना पानी ले लीजिए, ठीक, पानी के साथ में इस पाउडर को खा लीजिए। एक चम्मच पाउडर आप नियमित रूप से खाएंगे तो भाई आप कमाल स्वयं देख लेना।
इसका
आपको पहले दिन से, जैसे ही आप जैसे कि आपने खाया इसको, ठीक है, एक से दो चम्मच खा पाएंगे एक से दो दिन, आप देखना तीसरे दिन से ही आपके शरीर में चुस्ती फुर्ती आने लगेगी, क्योंकि अंदर से नस नाड़ियाँ अच्छी होंगी। अगर नसों में सूजन है तो वो भी सही होने लगेगा, ब्लड का संचार बढ़ेगा। तो आप इसका ज़रूर सेवन करिए, ये बहुत द बेस्ट चूरन है आपके पूरे शरीर के लिए। आपका पेट भी अच्छा रहेगा, आपका कब्ज भी ख़त्म होगा। कब्ज की प्रॉब्लम तो ज़्यादातर लोगों को रहती ही रहती है। तो आप इसका सेवन करिए, एक चम्मच इस पाउडर को लीजिए और एक गिलास गुनगुना पानी लीजिए। सुबह सुबह नियमित रूप से खाइए इसको, और रोज़ नियमित रूप से, ऐसा नहीं दो टाइम मत खाइए, एक टाइम खाइए। सुबह सुबह खाली पेट खाइए इसको एक चम्मच, और आप देखना पंद्रह दिन में ही आपको इसका फ़र्क दिखेगा। और घुटने कमर जोड़ों का दर्द तो आप बिल्कुल भूल ही जाएंगे, सच बता रही हूँ, करके देखिएगा, बहुत बेस्ट नुस्खा है और इसको कोई भी ले सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप इसको, अगर आपको बीमारियां हैं तब भी आप लेना स्टार्ट करिए, नहीं है तब भी आप लेना स्टार्ट करिए। अगर आपकी चालीस पैंतालीस साल की उम्र हो चुकी है तब भी आप इसको लेना स्टार्ट करिए, आप बीमार नहीं पड़ेंगे, वो बीमार हैं तो सही हो जाएंगे, आपको कब्ज वगैरह नहीं होगी, ठीक। अब इसको इस्तेमाल करने के बाद में, अब मैं आपको बता दूं, थोड़ा सा आपको परहेज करना। सुबह जब आप इसको खाएंगे तो आधे घंटे तक कुछ भी नाश्ता वगैरह ना लें, ताकि ये आधा घंटा तक वर्क कर सके आपके शरीर में।
अब इसके बाद में आपको क्या करना है, थोड़ा सा बाहर की चीज़ों को अवॉइड करें, यानी कि जंक फ़ूड को अवॉइड करें और ज़्यादा ऑयली चीज़ें ना खाएँ। ठीक, बस इतना सा परहेज कर लेना। देखिए द बेस्ट शरीर हो जाएगा, चुस्ती फुर्ती एनर्जी वाला शरीर, कमजोरी थकान सारी ख़त्म और शरीर बढ़िया अच्छा सा। वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें।